यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ अगवाकर बच्ची से दुषकर्म को अंजाम दिया गया है पुलिस को मामली को लेकर सुचित किया गया पुलिस मौके पर पहुँची मामली की जान्च भी शुरू कर दी है हालांकि आरूपी अभी पुलिस के गिरब से बाहर बताया गया तो एक के बाद एक जिस तरहं कि मामली ये साबने आ रहे हैं एक बार फिर से कारून व्यवस्था पर एक बार फिर से पुलस पुश्यासन पर सवाल उठे है साती सरकार ने हालांकी दावा जरूर किया है कि कारून सक्त कर दिया गया महिला था ने खोल दिये गए है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जैसा अफ्यान भी शुरू किया गया लेकिन उसके परिणाम कितने अच्छे हैं वो अभी तक जवाब नहीं मिल पाया खे एक और मामला सामने आया खे हिसार के नारनों से आठ साल की नाबालिक से रेप किया गया खे आपको बता दें कि हर्याडा में बारह साल या उससे कमुम्र की लड़कियों से रेप या फिर गैंग रेप के जाने के दोशियों को मृत्यों दंड दे जाने का प्रावधान किया गया खे कानून बना दिया गया खे उसके बावजूद भी इस तरहं के घटनाओं पर अंकुष लगता नजर में की आता एक और खबर ये सामने आई है रेप की चलिए खबर पर जया जरकारी के साथ अजे लुखान हमारे समधाता नारनों सिफ ओन लाइन पर खे अजे पूरी जानकारी क्या खे नावालिक से रेप को लेकर बताना का हूँगा कि नारनों भलके के गाउं का ये बहुत बड़ा महुला सामने आ है पुल्स की तरब से बार बार ऐसे वादय की जाते हैं दावे की जाते हैं ये आपराद जो हमारे मिंदर में हैं लेकिन बिची रात को एक आफ साल की जो नावालिक बच्ची है उसको जो लोहार गड़ी हैं उनकी वहां से उठा लिया जाता है और उसके बाद रेट करके उसको सोर दिया जाता है तो जब वो बच्ची तिलाती हुई अपने परिजन के पास आती है तब उनको ये सारा मामला हुआ है लेकिन हैरानी की बात हो तब हुई कि रात को डॉक्टर ने इसका मेडिकल करने से इलकार कर दिया था और अब फिलाल मोके पर भारिज पुलिस बल यहां पर मौझूद है हांसी की जो एसपी है वो यहां पर इस पस्टी का हालताल जानने के लिए यहां पर पहुंची है तो कहीं न कहीं जो इस सरह के मामले हैं वो दिन पर की बढ़ते जा रहे हैं डॉक्टर से मेडिकल करने से बना क्यों कि आज है अगर हम बात करें तो उनका दुख्रों का यही कहना था कि हमारे पास अभी लेडी डोक्र है नहीं और जैसे ही सुबह होगी सुबह होने के बाद ज इस अरूपरी सक पहुंचने कि कोसिस यहां टे की जा रही है, खुद हासिक की एसिती है, प्रतिक्षा गोजारा वो यहां पर हालवा जाने के लिए पूँछी है इस हालात कर घायदा कदार लेने के लिए इनका यह बहुत बड़ा स्वाल यहां पे बच्चियों के सुरख्षा के मामले को लेकर ख़़ा होता है एक तरफ पूरे प्रदेश में नहीं बल्कि पूरे देश वर में बच्चियों की सुरख्षा के लिए जज़े जानगल दे जाते हैं और उसके बावजुद इस तरह की ज़सा है फिर होना तो कहीं नहीं एक तरफ जहां बच्चियों की सुरख्षा पर एक तवाल खरेक करता है ताथ हुए कहीं नहीं परतासन को और यह कहीं कि परवर्दी के जो लोग है उनके लिए एक बहुत बड़ा परसुचिन है बनता है बिल्कुल साथी क्या बच्ची के की सुधार फिरिव ह् हें बच्चिव नहीं नहीं तो इसनों की बात करें दो फरीजन है जो इस उस बच्टी की माह है जो बच्टी की नहीं स capaci क्योंकि प्राइब नहीन नहीं नहीं सांवित और क्योंकि उनक पुद्रे हुए कि कहीं अपरादी उनको और ज़्यादा नहीं पहुंचा दे अभी उनकी तरब से कोई ऐसा ब्यान नहीं आया है। अब खड़े हुगे स्वामले साथ।